नमस्कार मैं हूँ साक्षी चैन और आप देख रहे हैं खबर एंग्रेट आईए नज़र डालते हैं आज की कुछ ताजा खबरों पर लेकिन सबसे पहले रुख करेंगे हैगलाइन्स की ओर यूपी के कन्नोच में इस तरक हाजसे में शात्रा की मौत तिरांच पाले का परिशट पर ब्रस्ता चार के लगे करियारों इन और के आपकारी अधिकारी के दो ठिकानों पर लोका युख्ट का छापा अब खबरे विस्तार से यूपी के कन्नोच जिले में तीज रफतार कक्के हैर फिर देखने को मिला यहां स्कूल जा रही 17 वर्ष ये छात्रा को ट्रक ने रौन दिया छात्रा की मौके पर ही मौत हो गई छात्रा की मौत से आसपास मौजूद लोगों ने जारक पर जाम लगा दिया मौके पर पहुंची पुलिस ने भीड को समझा कर शफ को पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया छात्रा की मौत से उसके परिजनों कर रोरो कर बुरा हाल पना हुआ है पुलिस ने आरोपिक ट्रक ड्राइवर को गिरफतार कर ट्रक को हिरासत में ले लिया है घटना गुर्सहाई गंज कोतवाली इलाके के मलिकपूर बहादूरपूर की है जहां सुभा मृतक छात्रा स्वाती अपने स्कूल को जा रही थी तबी फरूकाबाद जिले की ओर से आ रहे है तेज रफतार ट्रक ने स्वाती को रोन दिया स्वाती की मौके पर ही मौत हो गई घटना इस्थल पर मौजूद लोगों ने बताया कि पलिस सूचना के आदे गंगते बाद मौके पर पहुंची मौहिस तिंग अभी क्या गटना क्या कैसे क्या हुगा कुछ बात में आते जब आये तो यहां तो पर हो चुका था स्वाती किसने साल की थी 17 साल की थी यहां पर मौजूद लोगों ने क्या बताया कैसे क्या गड़ना हुई कुछ बारें पता चला इसके पुलिस वाले मौके पर पहुंचे हैं नहीं अभी नहीं आए अद घंटा बाद है लम समय आद गंटे बाद है सिरॉंच नगरपाले का परिशन ब्रिस्टा चार का अगड़ा बन गया है परिशन में साथ जन प्रतिनिडियों के बच्चे पुत्रभती जे साले बड़े भाई यह सब दैनिक वेतन भोगी करमचारियों के पज़ पर कारिरत है जबकि धारा 84 के अंतरगत जिस किसी का भी सिरॉंच नगरपाले का परिशन में ऐसे नियमों को ताक पर रख कर चनाव किये जाते हैं जब कि सभी चुनाव अधिकारी को ये जानकारी निकालना भी संभव नहीं समस्ते कि इनका कोई चनप्रिती निदी इनका कोई परिवार का नगरपाली का परिशन में कारे रत है अगर ऐसी स्थिती में कोई चुनाव लड़ता है तो उसको चुनाव आयुक से चुनाव लड़ने की अनुमती नहीं मिलती जबकि सिरोंज में ये सारे नियमताग पर रख कर किये जाते हैं उसकी कोई भी अधिकारी चार्ज नहीं करते सिरोंज नगरपाली का के चनप्रिती निद्यू के रिष्टिदार एवं भाई बंदू नौकरी पर लगे हुए हैं जबकि ये पूरे कर्मचारियों को जानकारी होने के बाद भी कोई कारिवाही नहीं करते हद तो तब होती है कि पूर्फ नगरपाली का CMO प्रताप सिंग के घर के बालक भी दैनिक वेतन भोगी कार कर रहे हैं अब देखना यह होगा कि जानकारी लगने के बाद प्रसाशन इन पर क्या कारिवाही करता है के लिए करें सदसनी साहब उसका बड़ा भाई नोक्री करता है और को इसनाम कराइन स्टिशनाम तरा कशे है के इसका किया एक हम यह जब ने लडन धयतल है अजब लड़ा जब है नोक्री में था हम इसकी पहें रेति राहोगळ में इसकी बाद़ शब रह मलें तो बाट नमबर 16 में उसका नाम हरीवाई नाम करके है, उसके बच्चे का नाम है, इसका परिवार का इंदोर में रेता है, उसके पूरा बाट नमबर 16 में, इसके सुसरार भोपाल में हैं भैसाब, उसके सास का उसके साले का नाम है, इतना और इसकी भुहा रहती है रूसिया अब दो पूछ नाम लगते हैं अब अच्छा कहा के रहने वाले हैं अच्छा एक चीज अभी जो आरे इन अगरपाल कहा में जो हैं जो हैं जाइटी मेडियो क्या मेंटर है पूरा जाइटी के विक्ते हैं पार्शे साफ दोरा की गई है अईवाली राणा भारा जो पी सास्कीय डियूदियों और जैक्टि दियूदियों के समंदे के दिखे हैं देने वेदर दूरी पदोंका सास की करमचारी के बच्चे भी या भाई वेमजा कुछ ऐसे लोग भी है जिनके नाम है कि आप ये बाबू जी है बंदरिप्रिचार शर्मा जी उनका एक लड़का है दो साले हैं उनके नाम भी है एचो साफ थे इनेज मीना जी उनके भाईया दिकते हैं अपिर मेना उनकी घ करमचारी के पुत्र संबंदित न्युकते हैं अच्छा ये भी सुनने माया कि जो पूर्वे जो एते नगरपाल के सीव में नोका यो कोई लड़का वागेरा है पूर्वे सीव में वो जी थे प्रदाप सी ठेगर उनका लड़का न्युकते है देनिक वेतन मुवी से जो कि उनका नाम उपेंद्र वर्मा है और नगरपाली का एक्ट जारा चोराश्री के अंदरगत ये चास्की करमचारी के संबंदित वेजा नियुजन से न्युकते करना अवे जानिक पिलकिरिया के अंदरगत आते है अच्छा अभी तक आपने शिकायत करें जिसमें क्या निरात महादे के संबंदित की उप्तियां गुर्व से देने क्वेतन भोगी के पदोपर की गई है इस संबंदित सहीं संचालक को भी मैं कल शिकायद करके आया हूँ महादे को कई बार शिकायद कर दी महादे इस और ध्यान नहीं देते और केटें कि शिकायदों से क्या करोगे आप आवेदन बापिस लेओ और इससे संबंदित कोई कारवाई मत करो एक तरफ तो भाजापा के कहते हैं कि हम जो यह ना वेरोजगार और पुरुशगार देग अब बिरश्टाचार करते हैं अपने लोगों को बहने का देलिग वेधम भोगी पर नुक्त करने का प्रापड़ान रशते हैं चायो जन भागीदारी कोलेज हो या अन्य विवस्ता है और पार्शण और भाजपा की जितने भी सतस्यो थे होते हैं अपने लोगों को रखने जब से नगरपाली का वे बोड़ बना है बार्थान में जो गोड़ है इसके दुआरा जो है अनेकों तर्याप की हनीमिता हैं जाहा श्रहुंज का जो सुन्दरिय करन के नाम पर तलाब का गहरी करन का दरस्ता चार हो उसके भाद मैं जदी हम बात करें वैसे भी जो नगरपाली का में जन्ता के दुवारा चुलके जाता来 अपने किसी भी रिश्टेदार या किसी भी परिवार के बैक्ती को सरकारी लाप का कोई भी उसे फायडा नहीं दे सकता लेकिन इस नगरपाली का में देखने को आया है कि कुछ जन्पृतिनिदियों के परिवार के भाई हो बदीदियों जो कई ना कई देनिक बेतन भोगी के बद कर निक्त किये गए हैं यह सरा सर गलत है इस चीजे हो रहे हैं कि जो इस से पूर में जो खेंगा सियो मो रहे हैं उनके बेटे को भी देनिक बेतन पर यह नो पहले किया गया था उसका बेतन भी स्नों नगरपाली का से जो है आरा होता था यह नाम में अग्वर श्रीवास कर दो गया धाते हैं जो नगरपाल काम कर रहा है उसके बारे वी क्या है अग्वास इसके बारे वैटे जो लोकायुक्त पुलिस की टीम ने मंगलवार अलसुभास सहाय कापकारी आयुक्त आलोग कुमार खरे के इन दौर में ठिकानुस सहट दो जगार राय से इन्वेच छतरपुर इस्थत निवास पर कारिवाई की छतरपुर में आलोग खरे के पिता लाल जी खरे रहते हैं बोपाल लोकायुक्त के निर्देश पर सागर लोकायुक्त की टीम छतरपुर में कारिवाई कर रही है लोकायुक्त दीएसपी नवी नवस्थी का कहना है कि ये प्रदेश की सबसे बड़ी कारिवाई निकल सकती है वहाई इंदॉर में कारिवाई करने के लिए इंदॉर लोकायुक्ट टीम की मदद ली गई है जानकारी के मताबिक इंदॉर के ग्रैंग एक्जॉर्टिका सहित एक अंज स्थान पर जब टीम पहुंची तो ने ताला मिला पताय जा रहा है कि खरे के खिलाफ आय से अधिक संपत्ती होने की शिकायत मिली थी जुस पर लोकायुक्ट पुलस नहीं एक्शन लिया है यह बात भी सामने आ रही है कि खरे की पत्नी राइसेन में फलो की खेती कर रही है और वे पतनी के नाम से ही income tax return फाइल कर रहे थे इंदॉर के सहायक आपकारी आयुक्त नरेश 24 के ट्रांसफर के बाद भोपाल से सहायक आपकारी आयुक्त आलोग खरे को इंदॉर सहायक आपकारी आयुक्त की जिम्मेदारी दी गई थी इंदॉर में उनका एक बंगला और एक फ्लैक है लोगायुक्त की टीम जहां पहुंची थी दोनों ही जगा ताले लगे मिले अलग-अलग जगाओं पर लोगायुक्त पुलिस जांच कर रहे हैं इसके बाद ही साफ हो पाएगा कि खरे के ठिकानों से उन्हें क्या मिला जहां जहां भी टीम पहुंची है वहां खरे के बड़े बड़े बंगले बने हुए हैं जानकारी के मताबिक लोगायुक्त पुलिस की 19 लोगों की टीम रायसेन में खरे के फॉर्म हाउस पर कारिवा ही कर रहे हैं रायसेन में उनकी 56 एकर की जमीन दो जगा अलिशान फॉर्म हाउस भी मिले हैं खरे की पत्नी के नाम भी करोड़ो रुपए की बेनामी संपत्ती होने की बाद सामने आ रहे हैं यहां चौपड़ा महला और डाबर इमलिया में एक साथ कारिवा ही जारी है रोलिंग ना सिर्फ किस तरगी कारवा ही इंदोर में अभी जारी है लोकायक संठान बोपाल पुलिस को ये सिकायत प्राप्ती थी कि स्री आलोक खरे सहाय कायक इंदोर जो है इंके द्वारा विश्टा अच्रन करके अवेद संपत्त की अर्जित की गई है सिकायत का सत्यापन किया गया सत्यापन पर प्रुधम देश्टा सही पाया जानी पर इनके वुरुद एफाई यार जीरो अबलीक दोजार उबनीस धारा तेरा एक बी तेरा दो धारा बारा विश्टा चान निवान दीनियम एक सो बीस भी भारति दन विधान के अंतरगत प प्रात्मिकी विवेशना के अनकुरम में आज इनके पांच इस्थानों पर पांच ठिकानों पर भोपाल लुकायक्त कुलिस की अलग-अलग टीमों ने एक साथ चापामार कारवाई परारा मिकी इनके छतरपुर इस्थित पैत्रिक निवास पर इनके भोपाल निवास पर इंदौर में, इंदौर ओफिस में और रायसेन मिन के जो दो फार माउस हैं वहाँ पर एक साथ ये चापामार कारवाई की है हमारी टीमें अबेद संपत्ति से संबंदित दस्थावेश नंगदी, कैस और जो भी वेलियोबल्स हैं उनके वारे में सर्च कर रही है लास्ट इस्थाथी जब सारी टीमें एक साथ कारवाई पूरी हो जाएगी तब बताना संभव होगा जो भी आपको क्या क्या मिला एंक ओपिस से कि ये नहीं बताया जा सकता जो भी दस्थावेश हमारी वेचना से संबंदित होंगे संपती से या इनके आय और वेश संबंदित वो सारे दस्थावेश और वस्तमों का बारे में हम सर्च कर रहे हैं जैसे ही बोपाल में कारवाई चल रही है और सुरी आलोक कुमार खरेजी अपने बोपाल निवास पे हैं, वहाँ कारवाई जैसे पूरी होगी या हमें सुविधा जनक होगा तो हम तुरंट चाई उल्वा करगे। कमलनाथ का 14 अक्तूबर को नरसिंगपूर में कारकरम रहा, जिससे चिले में राजनी तिक सरगर्मी बढ़ गई है। जिसके बाद बीजेपी ने सभास्तल से थोड़ी ही दूर कमलनाथ की सतबुद्धी के लिए यग्य किया। इस दौरान बीजेपी सांसद, राव, उदैप प्रताप ने कहा कि किसानों का कर्ज माफ किया नहीं, बेरुजगारों को भत्ता दिया नहीं, किसान और सभी वर्ग परिशान है, अब कुछ नहीं हो सकता, भगवान से प्रातना है कि इनको सतबुद्धी दे। नरसिंग पूर विधायक जालम सिंग ने कहा ब्रस्ताचार, अत्याचार, जिले में हो रहे हैं, कॉंग्रेस प्रोटोकॉल का पालन नहीं कर रही, मैं विधायक हूँ, मेरा नाम कार्ड में नहीं है, वहाई कॉंग्रेस के विधायक संजय शर्मा ने बीजेपी पर पलकवार करते हुए कहा, कि सत बुद्धी याग ये खुद के लिए क अच्छा था, भाज़पा इतना बड़ा दल है, देश में लहर चली, लेकिन प्रदेश में इनके कारण कुछ नहीं हुआ, खुद की बुद्धी सुधारे, कमलनाच जी इतने पुरानी नेता है, जितनी इनकी उम्र है, वहीं कमलनाच सरकार की तारीव भी की प्रदेश कारण की रही है, वहीं कमलनाच अच्छा आएर दोरान के कारण की लिए हिए, और उटके नाख के लिए रिस्टा चार हो रहा है, ट्रांसपर्वत देशें रहा है, वहां सराव सब्सक्राव भीक रहा है, तुमारे जिले ने जो जिले की नाख दिंपर में अधा वाणिवार्ट में दिद्राइक को मंत्री बंदिया जोट प्रोटोकालिका अलंगन यह कर रहा है इसा मानता हूं कि मुख्वमंती को पूपी तो लेना देना नहीं और पिधायकों को मंत्री को चीज़ दे रहा है प्रोटोगाल का उलंगा निया करना है इतना भी भार्जनता पार्डी के सब्सक्राइब करना है नहीं पर्देश कुछ जिला पंचान पंचान दो पार्देश का नाम नहीं है करने का जो जिम्मा ठेका है कांगे इसने उठा लिया है गलत काम करती है आई यह कहीं से कहीं दे कोई नियम को नता बता रहे हैं सद्द्धाय आए इसके माध्यम सुन का में था नहीं सक्ति लगता तो नहीं है उनकी कोई सद्द्धी निदाना तो प्रयास है दूसरे तरह एक उधान हो रहे हैं जबलपर में संस्द्धी वागत से कारिकम हो रहा है मुंहानि कल 14 तारीक राजबाई जी आ रहा है को मुखति की उसमें कांग्रेस के वहां के लखनकरिया को बलाया दिवेक तंखा को बलाया है मानि हमारे सांसादें खकलशी को लखते हैं बागी सारे लोगों उसको बलाया गया पत्तव वकादा कार्ड में नाम दिये गाए मगर दूसरी तरफ कांग्रेस है जिसको संच्किती से हो संस्कार्ण को लेना देना नहीं जी अंतर भाजपा में डिये ने कुमांदाब डिये ने में कुछ गड़बड़ है यह प्रदेश की सरकार के लिए भी है प्रशासन के लिए भी है तो जे विवस्ता की संचाल कि लिए कि जो चीजे पहले कही गई है उनको करने का काम करें आपने कहा कि कर्ज मात करें यह किया नहीं किसान परेशान है किसान परेशान है उसको मौज़ा नहीं पसमें खराब हो रही है बजाए इसके भारती जनता पाईटी के जमाने में स्विक्रेट पूर्ण हुए कारियों का लुकात बहुत हो जिनका एक श्रॉक की तरह आप उसे पूरा करने आ रहा है बहुत खेट का विसे है इसलिए अब और कुछ नहीं हो सकता केवल हम लोग भगवाई से प्रारतना कर रहे है यह प्रभू इस लगड़ी लूली सरकार को सद्वुद्धी दो कम से कम ऐसे काम करें जिससे कम से कर जहने तैसी कार हो सके किसाने तैसी कार हो सके गरीबों की मदद हो सके इसके लिए हम लोग आज यह धरना प्रदर्शन और यग का काम प्याता है कंग्रेस के लोग ने शायद कमलाज जी की गहराई को नहीं चानते हैं कमलाज जी बड़े राजनेता है देश के इनके बारे में हम को बात करें मुझे लगता हूँ चितने लेकिं ये कंग्रेस के लोग जो आन्मी कमलाज जी की आड़ में अपनी रोटी सेखना चाहते हैं लोग उनसे कहना चाहता हूँ कि जनता सब जान चुकी है अगली बार तैयार रहें नर्सिंगपुर जिले में चार सुन्द के लिए यहाँ पर यहाँ की जनता इतना बड़ा परणाम देने वाली है तो लोगों का एक वर्ष में जो दुफ लोग की कुंटा और लोग की तकलिफ जो निकल के आ रही है वो बिश्वर नहीं है उसका मुताबला कांग्रेस पार्टी नहीं कर सकते जिले में आगे आने वाला समय इस वर्ष अत्यादिक वर्षा होने के कारण इस बार रवी सीजन अक्टूबर के बजाए नवंबर से शुरू होगा किसानों को सिचाई के लिए अक्टूबर के आखरी या नवंबर के पहले सब्ता में सिचाई की आवश्यक्ता लगेगी इसी करी में बिजले विभाग मे इसके लिए चाक चौबंड व्यवस्था की गई है बिजली कंपनी इंदौर ने अक्टूबर मां में गतवर्ष 24,000 लाग यूनिक की खपत रवी सीजन में की थी जो इस बार 20,000 लाग यूनिक खपत का किया गया है इसके पीछे यह तर्क दिया जा रहा है कि इस बार अत्य जदिक वर्षा के कारण रवी सीजन तकरीबन एक मां की देरी से शुरू होगा जो काम अक्टूबर में शुरू होता था वह नवंबर में शुरू होगा जिससे बिजली के आवश्यक्ता भी नवंबर में 28,000 लाग यूनिक रहेगी इंदौर के अंतरगरत इंदौर सीजन सर्वा देख रहता है इन ही सब बातों को ध्यान में रखते हुए बिजली कंपनी ने चाक चौबंध व्यावस्ता के निर्देश चारी कर दिये हैं तो पानी ज्यादा गेरा है तो पानी ज्यादा गेरा है तो सितम्बर में पिछले सितम्बर से इस सितम्बर में कुछ यूनिट हमारी बची है में और अभी अक्टूबर में अभी तक पानी गिर रहा है तो पिछले अक्टूबर में किसान लोगों का जो भी पलेवा है या जो भी रहेगा वह कुछ कम रहेगी पानी किरने से फिलाल इतना ही तमाम खबरों के लिए पने रहे हैं खबरंग्रिक के साथ